सुप्रभात प्यारे बच्चों। तो बच्चों, हमारा पाठ चल रहा है शेखीबाज मक्खी। तो शेखीबाज मक्खी पाठ के अंतर्गत हमने दूसरी काफ़ी गतिविधियाँ जो है वो हम कर चुके हैं। तो आज हम करेंगे पृष्ठ संख्या चौदह पर दी गई एक और गतिविधि जिसका नाम है रास्ता ढूंढो। तो आप इसमें देख सकते हैं कि एक जो मकड़ी है वो दी गई है ये, और उसके बाद कुछ रास्ते दिए गए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। ये पाँच रास्ते इसमें एंटर करने के लिए दिए गए हैं। अब इसको पढ़िए। यह मकड़ी उस रास्ते से जाना चाहती है जिस पर चलकर सबसे ज़्यादा जाले मिले। अंदर जाने के लिए एक, दो, तीन, चार और पाँच में से कौन सा रास्ता होगा? तो आपको देखना है कि किस रास्ते पर कितने जो जाले हैं वो आ रही हैं, उसे काउंट करके इस मकड़ी को उन्हीं रास्तों से आप लोगों को गुजारना है, ठीक है। ये सभी बच्चे कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद देखते हैं इसी पेज पर उड़ते मंडराते। इनके पास तुमने अक्सर किन किन को उड़ते मंडराते देखा है? तो कुछ चीज़ों के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनके पास आप लोगों ने किसको उड़ते मंडराते देखा है। जैसे कि पहला है जलते बल्ब के आसपास, दूसरा है खेतों में, तीसरा इकट्ठा पानी के ऊपर, चौथा फूलों पर, पांचवा कचरे के ढेर पर, छठा हलवाई की मिठाई पर। तो आपको बताना है कि इन चीज़ों के आसपास कौन उड़ते मंडराते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। पहला है जलते बल्ब के आसपास। तो जलते बल्ब के आसपास किसको आपने मंडराते हुए देखा है? तो उसमें आप लिख सकते हैं कीड़े, छिपकली, ये जलते हुए बल्ब के आसपास होते हैं, आपने देखा होगा। उसके बाद है खेतों में, तो खेतों में देखा आपने कीड़े और टिड्डे। उसके बाद इकट्ठे पानी के ऊपर मच्छर और मक्खी। फूलों पर आपने किसको मंडराते हुए देखा है? फूलों पर मधुमक्खी और तितली। ये फूलों से जो उनका रस है, जो उनका पराग है, वो इकट्ठा करती है, ठीक है। उसके बाद है कचरे के ढेर पर, तो कचरे के ढेर पर कौन भिनभिनाता है? मक्खी। और कौन होता है? मच्छर। ये कहाँ पर पाए जाते हैं? कचरे के ढेर पर। उसके बाद है हलवाई की मिठाइयों पर, तो हलवाई की मिठाइयों पर होता है मक्खी और मधुमक्खी।
ये जो है हलवाई की मिठाइयों पर भी मंडराती रहती है। आप लोगों ने देखा होगा कि मीठा कुछ भी रखा हो, जिसमें गुलाब जामुन, लड्डू वगैरह, ये जो मिठाई रखी होती है तो इसके ऊपर मधुमक्खी और मक्खी जो है वो मंडराती रहती है। ठीक है? तो ये कुछ गतिविधियाँ हैं जो कि आप लोगों को आपकी हिंदी की बुक में करनी है और इस गतिविधि को आपको आपकी हिंदी की कॉपी में भी करना है। ठीक है? मैं आशा करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। धन्यवाद।